क्या वक्फ कानून पर सरकार से सेहमत नहीं है चिराग क्या बिल पास होने से पहले चिराग गूट बदलेगा अपना स्टांड नमस्कार आप देख रहे हैं कि आपटन टीवी बिहार का स्पेशन सो बिहार का चौसर और मैं हूँ आपके साथ आप जाब देखें लोग सभा में केंद्रे मंतरी कीरन रजजुजो ने वक्फ कानून संसोधन वाले बिल को पेश किया है इस दोरान सदन में जमकर हंगामा हुआ इसी बीच लज़ीपी चिराग गूट का भी स्टांड सामने आया है और चिराग जो हैं थोड़ा कनफ्यूज नजरा रहे हैं जिहां सूत्रों की माने तो फिलहाल इस बिल को अगर स्टांडिंग या सिलिक्ट कमिटी में भेजा जाता है तो चिराग गूट उसके पक्ष में है पर अगर सरकार इसको पास करवाने की कोशिश करेगी तो फिर अपने रुख पर चिराग गूट विचार करेगा दरतल लोग सबह में 8 आगस्ट को केंदर मंत्री किरन रजजु ने वक्त कानून में संसोधन वाले बिल को पेश किया इस दोरान सदन में खूब जम कर हंगामा हुआ इसे बीच लज़ेपी चिराग गूट का भी स्टैंड सामने आया है लेकिन अगर सरकार इसको पास करवाने की कोशिश करेगी तो फिर अपने रुख पर उन्हें विचार करना पड़ेगा ऐसे में माना जा रहा है कि वक्त संसोधन विल को लेकर केंदर मंत्री चिराग पास्वान के मन में दुवधा है लजेपी सूतरों की माने तो इस बिल पर यह कहा जा रहा है कि बिल ठीक है लेकिन इसको लेकर मुस्लिमों की आशंका को पहले सरकार दूर करे इसके बाद कमीटी में विचार के लिए भेजा जाए उधर संसद में बिल पेश होने के बाद जमकर बवाल मचा बता दे की विपक्ष सरकार को घेरते हुए नजर आई इसी दोरान जद्यू के संसद ललन सिंग और सरकार के तमाम नेताओर ने सिबिल के विरोध करने वाले को जवाब दिया जद्यू सांसद और केंद्या मंत्री ललन सिंग ने इसका समर्थन करते हुए वपक्ष को फटकार भी लगाई वही दूसरी तरफ राज़त ने इस बिल को लेकर सवाल खड़े किये राजसांसद मिशा भारती का कहना है कि सरकार कहती कुछ और है और करती कुछ और है अधन में बिल आने पर देखेंगे एक बात तो साफ है कि चिराग पासवार भले ही एंडिये में हो लेकिन कई मामलों पर उनका फैस्ता एंडिये से अलग होता है और वह खुलकर अपनी आवाज उठाते हैं चाहे वह उत्तर प्रदेश वाला मामला हो या फिर अब वक्फ कानून इसको लेकर भी चिराग का स्टांड अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है चिराग ने साफ साफ चिराग के गुट के जो लोग है उनका साफ कहना है कि अगर सरकार इसे डिरेक्टर पास कराना चाहेगी इस विल को तो उस पे वह अपना स्टांड बदलेंगे तो ऐसे में देखना दल्चस्प होगा किसे कानून पर चिराग के तरफ से आगे क्या कुछ फैसला लिया जाता है क्या वो नरेंद्र मोदी का साथ देते हैं या फिर नहीं तो आप पिस पूरे बिल को कैसे देखते हैं और चिराग के गुट के तरफ से जो बाते कही गई है उससे आपको कितना सहमती जजाते हैं कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं वीडियो को शेर करें और आगे के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे कापिटल टीवी बिहार धन्यवाद